अमस्कार बहुत वागत है आपका हमारे स्कास कारकर में मैं हूँ आपके साथ शिल्पातोमर तो लोकसबाद चुनाव 24 के नतीजे खोशित हो चुके हैं जहां एंडिये खेमे को मिली 293 सीटे तो 234 सीचों पर एंडिये का कुणबा भी इंडिया का कुणबा भी लेकिन इसे पीचे सबसे होट सीट विहार की पूर्णिया रही और उस होट सीट से इंडिये लिए उमीदवार पपू यादव ने जीत हासल की मैं सिधा रुकरना चाहूंगे हमारे सेयोगी सद्दाम का इस वक्त उनके साथ पपू यादव खुद मौजूद है ओवर तर यू सद्दा बिल्कुल जैसा कि आप बात कर रहें कि होट सीट बन चुकी थी पूर्णिया और वहाँ पर किस तरह से जनता ने जो प्यार दिया पपू यादव इस वक्त हमारे साथ मौजूद है उनसे बात करेंगे कि वहाँ पर जिस तरह से लोगों ने प्यार दिया उनके लिए वो क् कोई भूमिका नहीं हम से 24 सिंटो सेवा करते हैं और नेता नहीं बनते हैं अनेता बनना भी नहीं है तो पुर्णिया का नेता जीता है या बेटा जीता है वहाँ बिहार क्या बेटा है पुर्णिया से अनुखा रिस्ता है पहले भी तीन बार निर्दलिया जीत चुके हैं म और मैंने जितना भरोसे किया उससे कई करूर गुना जादा भरोसा उन्होंने मुझपे किया उसने तो सारे इतिहास लिख दिये नरेंदर मोदी जी दो बार गया जुबराज जी चार दिन रहे, साथ MLA, दो रासभा MP, छे MLC के साथ मुखमंत्री जी तीन दिन गया है, सारा administrative लगा रहा है, कोई मायबाप नहीं था, कितना torture है भोच का अंदाज आप नहीं, तो जनता चुनो लड़ रहे थी, हम कहीं नहीं थे, पूरी जनता चुनो लड़ रहे थी, पूरा हर जाद का यूथ चुनो लड़ रहा था, और सबसे जाद है, वहां माहूल बनाया भई, आप इसको समझे कि कहीं भी उतना बहुत आदिवासी दलित मुसल्मान का नहीं पड़ा होगा, हंडेट टूर पर तिसद मुसल्मानों ने बहुत, परसेंटेस की बात मैं बता रहा हूँ, 85 से बढ़ा 92 तक है, जो हिंदुस्तान में किस को नहीं मिल सकता है, 85 से सुरू भी मुसल्मान का मौट, 92 तक है, 70, 60 से क्रॉस नहीं किया भी हार में मैंनो, कई कारण है उसके, करिया को वहां से भगाया, हिना साथ को नहीं दिया, बोल दिया, इंडिया नहीं, एंडिया को दे दो, कई कारण मन पर नहीं तो, अररिया में दो कास्ट 11,00,000 से उपर है, आप वहां चुनो कैसे हार जाए गए भई है, वहां ली टू कास्ट, कठियार किस परिश्थिति में जीते हैं हो, हम जानते हैं, आप इसको समझे, आप इतने आहलात आज 25 सिट होते वहां, 26, आप एक व्यक्ति के बिरोद के जिद के कारण, एक व्यक्ति के जिद के कारण, आपने मधेपुरा गमाई, आपने अररिया गमाया, आपने सुपोल गमाया, खगरिया गमाया, जंजारपूर गमाया, मधवनी गमाया, दर्वंगा गमाया, आप उठा गर के देखिए, आप कितने सीट खत्म किये, आज देश को नुक्सान ह तो दिल्ली ने तकलीफ दिया दुस्री चीज ब्यार सबसे बड़ा तकलीफ दे दिया एक बड़ा सवाल उठ रहा है पपूय अदब जी की इस वक्त आप जनतंत्र टीवी पे लाइब है पूरा देश आपको सुन रहा है आप एंडिये के साथ है जाएंगे या फिर इंडिया के साथ है अब देखिए हमको तो एक भास समझ में नहीं आथा है कि आप लोग एजंडाता है क्यों करता है देखे मेरे लिए प्रात्मिका अजनता और तब है विहार का विकास हमको कोई लेना देना आपके दिल्ली पतना अनियता के दिसे नहीं है हम बेया हाँ जोडते है ह हम एक सदारन वरकर है रहने दीजे काम करने दीजे विहार मेरा लक्षा है पी-म-सी-म मंत्री जिसको बनना है बनने दीजे हम लरके पैर पकर के नरंदर मोदीजी मेरे भी पी-म है हम काम कर लेंगे जैसे ही खतम होगा लोग सब वोथ हूथ परिवार अपने बच्चों के स सब्सक्राइब करके हम सीधा चेतर जाएगा कॉंग्रेस ने कुछ बातचीत किया आपसे तो डेलिये बात रहती है राइबरेली में हम थे अमेठी में थे बनारस में थे जारकर में काम कर रहे थे परताव सब जगह थे और कॉंग्रेस के राहुल जी और प्रहंका गांधी क तो पूरा फ्लेसिंग और ट्रस्ट मेरे परती दाता है तो मेरे लिए दोनों नेता का ट्रस्ट है यही बहुत है क्या कॉंग्रेस में जब अगर जाते हैं या फिर अभी तो हैं आप आपकी पार्टी भी विले हुई है तो सर्त कुछ होगा या बिना सर्त मना हम सर्त बाले लोग हम आपको क्या लग रहा है कि आपर चल रहा है 60% मार्केट वाला ओफर सर करोना में हम मर सकते थे ना आज पिता के रुप में हम नहीं रहते हैं इनके बगर में 46,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 जाजी और मुसलमानों में पैसा बाढ़ने की कोशिज की गई उसके लोगों को खरिद लिए मुसलमान को और पुर्णिया हम कभी चुनों आज तक बढ़े ही नहीं को रहाट टोटिली पीजेपी हम पुर्णिया में आट समॉड़ चाजीद्या से हार गए थे और साथ बार च सबसे ज़्यादे खराब था एक लाग से डिपीट होते थे सब दिन वहाँ एंडिया जीता अठत्तर हजार से हम इस पार उसको लाए चौदर हजार पर तो आप सोचिए ना अंदाजा करिए ना कि चुरों कैसा हुआ यही राज़त के कंडिडेट भोंट पचासो हजार लाया होता पचास तो मेरा एवरेज एक लाग क्रोस करता हम क्यों 24,000 से जिते हैं कुस्वाह समाज का भी वोट मिला है बिलकुल मिला जहां कुस्वाह समाज क वहां को डेर सथा एकड़ मिला सारे बुतों पर कुस्वाह समाज का भोंट है हम पर एकड़ मिला बुम्यार समाज के लोग लगबाग 82 80% दिये वहां कोई जाती ही नहीं थी भाई हिंदु मुसल्मान नहीं था कुछ नहीं था वहां था बेटा वहां था चुनो होट सिट था नावलों का वह अनाट का चुनो और आता दिखा रहते पुर्णिया सारा चैनल चले गए सब को किसी को मतलब नहीं था पुर्णिया मेरी जल क क्या हुआ यह लोग सुनना चाह रहे था आप समझे लोग कह रहे कुछ सहानबूती वाला भी वोट आपके साथ आया था इसी ने जी पिलाई कोंची का सहानबूती हमको बताएगा तब ना हम तो हमेशा कर्म करते हैं 24 गंटा सेवा करते हैं आप जहां से टीकट लेना चाह र भ्या हमारे प्रती बेटे का सम्मान और मा का साहनबूती तो रहता ही है ठीक है हम धिया की भीख वाले नहीं है इन लों के तरह कभी पेट में धरण कभी कमर में धरण कौफी पिने के लिए बिना चीजों के जाएंगे उसके बाद भ्या बिहार को जीता जा सकता था हेलिक् में केक काटने और मचली खाने से ज़रत नहीं थी हम सिरियस नहीं हुए व्यार में और यहां अखले ज्यादव सिरियस थे और हम लोग समझ गए थे तीन के बाद की चीजे निकल गई जी आप इसको समझ यह इसी लिए ऐसा कुछ नहीं है पूर्णियार कोशी सीमांचल कभ त जनता एकदम बच्चे के तरह ठीट करता है उनकी सानबुती और विले सिंग हमेशा मुझ को चाहिए और उनके सानबुती के लिए पूरी आपको समर्पित बता तो रहे हैं लेकिन देखिए एंडिया या इंडिया खेमे में जाना एक अलेक प्रेश्न है सद्दाम जरा उन ठीक है हमारी जो एंकर है सिलपा मैम है वो कह रही है कि आप दोनों खेमे में से किसको मजबूत मान रहे हैं इस पर आपकी परते के लिए अच्छा एक बाद बताएए ना हम उसके परवक्ता हैं ना हम किसी दल में हैं हम से इससा बात कहाईल पूछ रहे हैं अच्छा ना हम लेकिन एक राजनिती पड़िपक आदमी है तो मेरी समझ है जो में समस्ता हूं एंडिय की सरकार है मोधी की सरकार गई मोधी जी की मैजिग गई मोधी जी के साथ जो रहे हैं मेगाले खत को बरबाद किया इन्होंने अन्नावीन दादा को बरबाद किया नितीज कुमार जी जल्दी छुटकारा नहीं लेंगे तो इनका दल तूटेगा चंद्रा बाबु नैडू का दल सिर बचेगा जितने सिंगल अडबल है इसमें उस सब जाएंगे जो में समझता हूं लेकिन अभी के हालात में उच्छिए सब्सक्राइब के साथ है और आगे भी रहेंगे और इनको ऐसा क्यों लगता है साथी सवाल ये भी कितनी मजबूती के साथ मोधी सरकार रागे चले बाली है और सिर कि अभी बेज दिया गया है कि पाँच एंपी ममता के साथ चली गए आप इसको समझे आप इधर गाइव गया तो दस निकल गया इए कितनी मजबूती के साथ ये सरकार चले वाली है आपको क्या लगग रहे है आपको लगता है मोधी जी को छोड़ना नपड़ जाए एकिस रहूल गांदी और प्रियंका गांदी और वह नहीं आया इसके लिए वो कुछ भी करेगा अब मैं जितना समझता हूं और मुझे लगता है कि मुझे लगता है कि मोधी जी की सरकार मेरी कलस नहीं कर पाएगा और सूली पे लटके लटकेंगे लटकेंगे तो अज़ सब्सक्राइब को यह क्या कहेंगे वादर प्रचार किया जबरदस्तों ने मेहनत की टूटी हुई टांग के साथ एलियो बनाजराय लेकिन फिर भी आर्जेडी चार सीटों पर शाओ बिल्कुल डिफरेंट है पहले भी चंदाबाव नहीं किंग मेकर थे और तुना एक बा हमको कोई मतलब नहीं कोई लेना देना नहीं जो बाद गई भीद गई मुझे कोई लेना देना नहीं मुझे तकलीफ इस बात का है कि अभी नरेंदर मोदी जी ओथ नहीं लिये हैं परसो परफुल पटिल का सब केस माफ कर दिया सारा केस माफ कर दिया और तेजपरताब जी तो बखकस ये जान अब तो काम करिये नितिगत बात करिये आपने परफुल पट्टिल का सब केस उठा दिया परसों जितने केस थे और फिर चार सीट कर दिया तो ऐसे चीजों का विरोध तो मैं सदन में भी करूंगा सदन के बाहर भी करूंगा मुझे नीजी हमला पसंद नह करने के लिए तो यह हमारे साथ पप्पू यादव थे जिन्होंने सभी सवालों के जबाब बारी के अंदाज में दिये जिनका साबत तोर पे कहना है कि हम तेजस्वी के लिए कुछ नहीं कहेंगे लेकिन जो नीजी हमला होता है वो मुझे पसंद नहीं है कैमरामें लक्ष मुझे इंड्या गडबंदन से मतलब नहीं है मेरे ंपर जिन लोगों ने विश्वाच चदाया है जिन लोगों ने मुझे एहम जम्मिधारी दी है पूनिया की जनतागी उन्होंने साफ दोर पर बात की उनके लिए दिन रात में काम करने वाला हूं उनके प्रती में जवाब दे हूं चली से के साथ हमारे साथ इस खास कारक्टर में फिलाल पर सितना ही आप बने रहें जनतंडर टीवी के साथ नमस्कार